नमस्ते, अभिवादन आपका Innocent Investor के इस नए वीडियो में आपके लिए डिस्क्लेमर। बात करेंगे IDFC FIRST BANK की, इनका रिजल्ट आया है, हमारे पोर्टफोलियो का भी धुरंधर है। एक्सप्लेन करेंगे रिजल्ट को और पोर्टफोलियो में क्या आपको स्टेप्स लेने चाहिए, इसके लिए दूसरे चैनल पे इससे रिलेटेड, इसके अलावा चार छः स्टॉक्स और हम अपने पोर्टफोलियो वाले वहाँ पर डिस्कस करेंगे, जिनमें कुछ स्पेशल होता है उसको हम डिस्कस करेंगे। हम स्टॉक्स कैसे सेलेक्ट करते हैं उसके लिए पहले ही डिस्कशन हो चुका है, काफ़ी हेल्प होगी, तो दूसरे चैनल पे वो वीडियो जरूर देखिएगा। यहाँ पर हम IDFC FIRST BANK का रिजल्ट डिस्कस करेंगे और ये बताएंगे आपको क्या अभी भी ये पोर्टफोलियो में रखने लायक है या नहीं। हम एक एक चीज़ डिस्कस करेंगे, बहुत ही इत्मीनान से वीडियो देखिएगा, ठंडे दिमाग से, कोई टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। जिनको आ, मेरी बातें अच्छी ना लगें वो नीचे कमेंट करके प्यार से बताएंगे कि हाँ मैं इस चीज़ से एग्री नहीं करता हूँ, ठीक है, वरना कल वाली वीडियो फिर से वापस आ जाएगी। मुझे क्या करना है वो मैं जानता हूँ, लेकिन आप लोग अगर कंस्ट्रक्टिव क्रिटिसिज्म में भरोसा करते हो वो किया कीजिए। गाली गलौच अपने परिवार के संस्कार नीचे मत लिखा कीजिए, पहले तो यूट्यूब आपको बाहर कर देगा और दूसरा हमारे कुछ साथी भी हैं वो ये काम करना जानते हैं, ठीक है। चलिए अभी एक्सप्लेन करते हैं आपको रिजल्ट, बहुत ध्यान से देखिएगा। सबसे पहली चीज़, ये डेटा लाख में है तो वो दो पॉइंट हम पीछे आएंगे जिससे कि हम आपको करोड़ में समझा सकें, ठीक है। तो चार हज़ार बानवे करोड़ यहाँ पर आपको कंपनी का रेवेन्यू, जो कि सबसे बड़ा रेवेन्यू आता है कहाँ से, ओवरऑल सिनारियो में इंटरेस्ट अर्न, यहाँ पर आप देख रहे हैं ए बी सी डी पूरा ये जुड़ जाड़ के आता है। तो चार हज़ार बानवे करोड़ के मुकाबले तीन हज़ार नौ सौ तिरानवे करोड़, ठीक है। यहाँ पर आपको छोटा सा डेंट देखने को मिलेगा, लेकिन मैं इसको फ्लैट कहूँगा क्योंकि यहाँ पर थोड़ा सा सिक्लिकल बिजनेस भी आता है, कोविड की थोड़ी सी सिचुएशन भी आती है, ईयर एंडिंग वाली सिचुएशन भी आती है, कई सारी चीज़ें हैं, ठीक है। लोग अपना पैसा इधर उधर करते हैं, करने दीजिए। जस्ट अगर आप पिछले क्वार्टर से कंपेयर करोगे तो भी एक छोटा सा ही डेंट है, लेकिन है, ठीक है। इसका मतलब ये वाला जो रिजल्ट है यहाँ पर इंटरेस्ट इनकम में थोड़ी सी कमी आई हुई है। सबसे बड़ा रीजन इसका क्या है, जो इंटरेस्ट रेट आरबीआई ने घटाया है उसका यहाँ पर इनको डेंट देखने को मिल रहा है। अदर इनकम अगर आप देखोगे यहाँ पर वो बढ़ी हुई है आठ सौ इकतालीस करोड़ पे, यहाँ से चार सौ तिरासी करोड़ के मुकाबले, यानी कि अदर इनकम बहुत तगड़े रूप में बढ़ गई, वो इन्होंने बताया नहीं। अदर इनकम नीचे आपको मिलती है। खैर यहाँ से यहाँ पर आप थोड़ी सी बढ़ी हुई देखेंगे, यहाँ से लगभग डबल, और इसी के कारण जो टोटल इनकम है तीन नंबर पॉइंट में आप देख पा रहे होगे, एच डी करके देखिएगा वीडियो, वो आई है कितनी, चार हज़ार आठ सौ चौंतीस करोड़, ठीक है, चार हज़ार आठ सौ चौंतीस करोड़ आई है चार हज़ार पाँच सौ छिहत्तर करोड़ के मुकाबले। हर जगह डेंट है, देख रहे हैं आप, लेकिन इस अदर इनकम के कारण यहाँ पर आपको जो टोटल इनकम है वो बढ़ा हुआ दिखाई दे रहा है, ठीक। अब हम आएंगे कि क्या खर्चा इनको करना पड़ा, इंटरेस्ट एक्सपेंडेड। आपने देखा होगा पिछले कुछ महीनों में IDFC FIRST BANK ने ब्याज वगैरह जो देते थे ये, उसमें थोड़ी सी कटौती की है और उसी का यहाँ पर इनको एडवांटेज देखने को मिल रहा है। यहाँ पर इन्होंने दो हज़ार इकतीस करोड़ रुपए खर्च किए, जो कि दो हज़ार दो सौ सात करोड़ से काफ़ी कम है और दो हज़ार तीन सौ इक्यानवे करोड़ से काफ़ी कम है, यानी कि खर्चा इन्होंने डायरेक्टली बचाया है। अगर रेवेन्यू कम हुआ इनका इंटरेस्ट से, तो इंटरेस्ट के कारण इनका जो खर्चा होता था उसको भी इन्होंने अंडर कंट्रोल रखा है। ऑपरेटिंग एक्सपेंसेस में सबसे बड़ी चीज़ मैं एम्प्लॉय कॉस्ट देखता हूँ, जिसको हम यहाँ पर आकर आपको बताना चाहते हैं। ये देखिए 610 करोड़ इन्होंने खर्च किया, जस्ट पिछले क्वार्टर से नेक टू नेक और पिछले साल के इस क्वार्टर से काफ़ी ज़्यादा यहाँ पर इंप्रूवमेंट है। इस चीज़ को मैं पॉजिटिव साइड ही रखूँगा। टोटल खर्चे पे अगर आप आते हो तो टोटल खर्चा इस कंपनी का है क्या? अभी यहाँ पर प्रोविजनिंग और कंटिजेंसीज को इग्नोर किया जा रहा है और वो नॉर्मल होता है। आप यहाँ पर देखेंगे 4175 करोड़, ठीक है, टोटल खर्चा, जहाँ पर एम्प्लॉय कॉस्ट और अदर ऑपरेटिंग एक्सपेंसेस भी जुड़े हुए हैं। अदर ऑपरेटिंग एक्सपेंसेस आपको पता है क्या होते हैं, किराया वगैरह जो ये देते हैं, बहुत सारी चीज़ें होती हैं। बस इतना समझिए कि एक होता है सबसे बड़ा खर्चा इनका किसमें, एम्प्लॉय को देने में, फिर जो इंटरेस्ट मतलब कस्टमर को जो इंटरेस्ट देते हैं, और तीसरा सबसे बड़ा खर्चा होता है जो ये किराए पे लिए हैं, एडहॉक पे जिनको रख रहे हैं, एडिशनल सर्विसेज जो ये ले रहे हैं, समझ रहे हैं, बिजली का बिल वगैरह, तो ये सब जुड़ जाड़ के अदर ऑपरेटिंग एक्सपेंसेस में आता है, जो कि 1533 इस बार हुआ है, 1213 पिछले साल के इस क्वार्टर में और 1368 जस्ट पिछले क्वार्टर में हुआ था। तो ओवरऑल सिचुएशन अगर हम समझना चाहें तो जो इनका टोटल खर्चा हुआ 4175 करोड़ हुआ, जो कि 4187 करोड़ के बिल्कुल नेक टू नेक है। और ये तब है जब इनका इंटरेस्ट इनकम में एक छोटी सी कमी आई थी, लेकिन इसको यहाँ पर अंडर कंट्रोल इन्होंने कर लिया और पिछले साल के इस क्वार्टर से ये बढ़ा हुआ हमको दिखाई दे रहा है। किस कारण? ये अदर्स यहाँ पर आपने देखा था ना, अदर इनकम के कारण, ठीक। अब ये आप समझ गए। अब हम कहाँ पर चलेंगे? डायरेक्ट चलेंगे प्रॉफिट पर कि नेट प्रॉफिट एंड लॉस क्या आया इस पीरियड का। तो बारह चौदह नंबर के पॉइंट में हम देख लेते हैं, ठीक। ये चौदह नंबर का पॉइंट आप देखिए, 136 करोड़ रुपए इनका आया टोटल प्रॉफिट, ठीक है, 136.92 करोड़, ठीक है, जो कि जस्ट पिछले क्वार्टर से नेक टू नेक है और पिछले साल के इस क्वार्टर से लगभग लगभग कितना परसेंट ज़्यादा है ये, 30 इधर ज़्यादा हो गया और 36 इधर ज़्यादा हो गया, 30 20 50 60 60 परसेंट के आसपास। हाँ, आप एग्जैक्टली कैलकुलेट कीजिएगा, इतनी तेज़ मैथ नहीं है, लेकिन लगभग लगभग साठ पैंसठ परसेंट इनका प्रॉफिट यहाँ पर बढ़ गया। अब आप सोच रहे होगे कि ये कैसे हो गया, पिछले साल के इस क्वार्टर में इंटरेस्ट इनकम ज़्यादा थी और फिर भी प्रॉफिट कम हुआ। तो पहला कारण तो ये है, और जो दूसरा और सबसे बड़ा कारण है वो है इनके पास जो टैक्स एक्सपेंस था वहाँ पर इनको फ़ायदा हुआ है। मतलब कि इनके पास अब जैसे आप आईटीआर भरते हो ना, उसी तरीके समझिएगा, एग्जैक्टली वही चीज़ नहीं होती है, लेकिन लगभग लगभग वैसे ही होती है कि इनकम टैक्स रिटर्न जब आप फाइल करते हो, जो लोग ढाई लाख से ज़्यादा साल भर का कमाते होंगे, ठीक है, तो वो क्या करते हैं कि बता देते हैं भैया हमने एलआईसी ली हुई है, एलआईसी की कोई पॉलिसी ली हुई है, हमने पी पीपीएफ में इतना इन्वेस्टमेंट किया है, ठीक है, हमने हेल्थ इंश्योरेंस लिया है, हमने टर्म प्लान लिया है, पचास चीज़ बताते हो ना ब्यौरा, तो उसी तरीके से कंपनियां भी अपने खर्चों को दिखाती हैं, पचास चीज़ें वो भी बताती हैं, हमने ये इंश्योरेंस लिया, यहाँ ये किया, वहाँ ये किया, यहाँ पर कॉर्पोरेट सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी हमने निभाई। तो वहाँ से इनको जो टैक्स इन एक्सपेंस होता है वहाँ पर इनको टैक्स क्रेडिट एक्चुअली इसको कहते हैं, तो टैक्स क्रेडिट इनको मिला हुआ है कितना, इक्यासी करोड़ रुपए का, ठीक है, जो कि पिछले जस्ट पिछले क्वार्टर में तीन तीन पर तिरपन करोड़ रुपए इनको अपनी जेब से देना पड़ा था और यहाँ इक्यासी करोड़ रुपए इनकी जेब में आया है। बात समझे आप, इनके खाते में इक्यासी करोड़ इस बार आया है, पिछली बार तिरपन करोड़ गया था, कटा था, ठीक है, और यहाँ पर आप देखोगे तो इकतालीस करोड़ रुपए इनके खाते से कटा था। जब भी आप कोई रिजल्ट देखो और जो डेटा ऐसे ऐसे इसके बीच में रहे वो डेटा नेगेटिव माना जाता है, ठीक है, यहाँ पर ये डायरेक्ट नेगेटिव साइन नहीं यूज होती है, तो जो भी चीज़ ब्रैकेट में होती है रिजल्ट में उसको हम नेगेटिव मानते हैं। इसलिए मैं ये कह रहा हूँ जब टैक्स एक्सपेंस यानी कि टैक्स का खर्चा नेगेटिव है, इसका मतलब है टैक्स इसमें जुड़ा है, और वही चीज़ जब आप इसको और इसको जोड़ोगे तो ये जो डेटा आता है एक सौ छत्तीस करोड़ रुपये बानवे लाख, एक सौ छत्तीस करोड़ बानवे लाख छिहत्तर हज़ार रुपये ये हो जाते हैं। ये बैंक का टोटल प्रॉफिट आया, ठीक। यहाँ तक तो सारी चीज़ें हमको बहुत अच्छे से समझ में आ गई, I hope आपको कोई कंफ्यूजन यहाँ तक होगी नहीं। तो बैंक जो है पिछले साल के क्वार्टर से, पिछले साल के इस क्वार्टर से अच्छी परफॉर्मेंस दिया है अगर हम सिर्फ ऑन पेपर प्रॉफिट्स को देखें, लेकिन अगर हम रियलिटी समझेंगे तो नेक टू नेक है और जस्ट पिछले क्वार्टर से भी नेक टू नेक है। रियलिटी समझने वाली बात मैंने टैक्स एक्सपेंस में आपको समझाई हुई है, I hope आपको बात समझ में आ गई होगी, ठीक है। हम प्रोविजनिंग देखेंगे और फिर देखेंगे कि प्रोविजनिंग के चलते आठ नंबर पॉइंट में आप देख लीजिए प्रोविजनिंग दी हुई है और यहाँ पर आपको एकदम साफ साफ दिखाई दे रहा है, ये देखिए ये सात नंबर पॉइंट है और ये आठ नंबर पॉइंट है। छः सौ दो करोड़ की प्रोविजनिंग पिछले क्वार्टर से भी ज़्यादा है, पिछले साल के इस क्वार्टर से भी ज़्यादा है, यानी कि बैंक ने प्रोविजनिंग में भी कोई कोताही की नहीं है। अब अगर वो प्रोविजनिंग ज़्यादा की है इसका मतलब एनपीए में भी हमको कुछ ना कुछ डेंट जरूर देखने को मिलेगा। तो चलिए एनपीए वाला पार्ट भी देखते हैं। उससे पहले आपको अर्निंग पर शेयर में अवगत कराना चाहूँगा। शून्य दशमलव दो चार पैसे ये कमा रहे हैं एक शेयर पे, जस्ट पिछले क्वार्टर में भी लगभग वही कमाई थी, पिछले साल के इस क्वार्टर में इसकी आध, आधी नहीं एग्जैक्टली वही है परसेंटेज टर्म्स में जैसे प्रॉफिट बढ़ा है उसी हिसाब से यहाँ पर भी आप देख सकते हो वो जो है वो भी बढ़ गया था, ठीक। तो यहाँ पर आपको कमी दिखाई देगी पिछले साल के इस क्वार्टर में। अब ये सोलह का पचास परसेंट होता है आठ रुपये, तो इसमें आठ रुपये जोड़ोगे तो हाँ पचास परसेंट इनका जो है ईपीएस वो पिछले साल के इस क्वार्टर से बढ़ा है। ये तो हो गई नॉर्मल बात। अब हम किस पे चलेंगे, हम चलेंगे कहाँ पर, हम चलेंगे इनके एनपीए पर।
एनपीए वाला डेटा हम देखें उससे पहले आपके सामने समरी ऑफ रिजल्ट्स हम लेकर आए हैं। यहाँ से आप सारी चीज़ें आराम से समझ सकते हो। जिनको रिजल्ट देखना नहीं आता वो किसी भी रिजल्ट में समरी ऑफ रिजल्ट जरूर जाकर देखा करें, वहाँ पर आप सारी चीज़ें समझ जाओगे। पैट कुछ दिन पहले कम्युनिटी पोस्ट में मैंने एक सवाल भी पूछा था, प्रॉफिट आफ्टर टैक्स इसका फुल फॉर्म होता है। ये आपको पता है कि 128 करोड़ क्यू फोर फाइनेंशियल ईयर 2021 में बहत्तर करोड़ के मुकाबले, तो ये फिर आप ज़्यादा समझ सकते हो। फिर फुल ईयर में भी यहाँ पर ये बातें लिखी हुई हैं। नेट इंटरेस्ट इनकम भी देख लीजिए पंद्रह परसेंट से बढ़ा हुआ है ईयर ऑन ईयर बेसिस पे। इंटरेस्ट मार्जिन भी आप देख लीजिए पाँच दशमलव शून्य नौ प्रतिशत है, चार दशमलव छः एक से, ठीक है। टोटल इनकम देखिए बढ़ रही है। CASA ratio, current account saving account वाला जो रेशियो मैंने आपको समझाया हुआ है इकतीस से बढ़ के इक्यावन हुआ है। मतलब अभी तक बैंक ने हमें कहीं निराश नहीं किया, ठीक है। एवरेज कासा भी देख लीजिए यहाँ से बढ़ा हुआ है। कासा बैलेंस देख लीजिए एक सौ बाईस परसेंट बढ़ा हुआ है। अब सेविंग्स रेट इन्होंने घटा दिया, ठीक है। बैंक रिड्यूस सेविंग, वही मैं अभी आपसे बात भी कर रहा था, ठीक है। अब ये, ये जो बैंक ने यहाँ पर लिखा है ना बिकॉज ऑफ सरप्लस लिक्विडिटी, इसका मतलब समझते हैं आप। जब बैंक को लिक्विडिटी का इशू लगता है वो लोगों को ब्याज ज़्यादा देते हैं, तो लोग अपना पैसा आकर देते हैं, और आपको पता है जब ज़्यादा पैसा रहता है उसको हम कहते हैं लिक्विडिटी, ठीक है। तो इनके पास सरप्लस लिक्विडिटी थी, इसीलिए इन्होंने जो ब्याज थी उसको कम कर दिया। मतलब बैंक अब अपने आप को एक स्टेबल बैंक की कैटेगरी में लेकर जा रहा है, तो ये चीज़ हमारे लिए फिर से पॉजिटिव है, ठीक है। अब अगर हम अन्य चीज़ों पर चलें तो सबसे बड़ी चीज़ जो आती है यहाँ पर एसेट क्वालिटी की। कुछ लोग कहते हैं कि बैंक मतलब एनपीए, नहीं भाई, बैंक मतलब परफॉर्मेंस। अगर आप परफॉर्म करते रहोगे तो NPA is part of game, उसको आप अच्छे से संभाल लोगे, ठीक है। हाँ, अन्य चीज़ों को अगर आप देखना चाहो, कैपिटल एडिक्वेसी रेशियो यहाँ पर देख लीजिए सोलह दशमलव तीन दो प्रतिशत पे है, ये भी बढ़िया है। एवरेज लिक्विडिटी कवरेज रेशियो भी बढ़िया है। मतलब बैंक कहीं हमको निराश नहीं कर रहा है, बस इनका जो बिजनेस मॉडल है वो थोड़ा सा, हाँ मतलब होता है ना कि अग्रेसिव मूड में ही रहते हैं। खैर अभी तो थोड़ा सा नीचे ही आ रहे हैं, अग्रेसिव अग्रेशन थोड़ा सा हटा रहे हैं। आपको पता है ना कि कोविड का डेंट पड़ सकता है, इसलिए सबको मतलब समय के साथ बदलना ही पड़ता है। जी एन पी ए मतलब gross non performing asset and net non performing asset कैसे हैं। जी एन पी ए इनका है चार दशमलव एक पाँच और नेट एन पी ए है इनका वन पॉइंट एट सिक्स, ठीक है। अब देखिए यहाँ पर कोविड प्रोविजनिंग जो है वो तीन सौ पचहत्तर करोड़ है, जो कि क्यू फोर दो हज़ार इक्कीस में की गई है, ठीक है। अब एक चीज़ समझिएगा, कोविड प्रोविजनिंग क्यों? क्योंकि अभी तो सुप्रीम कोर्ट का कुछ भी हो सकता है, प्लस आरबीआई भी कह रहा है थोड़ी बहुत चीज़ें हमको हैंडल करनी पड़ेंगी, तो इसीलिए इनको अलग से प्रोविजनिंग करनी ही पड़ती है और वो इन्होंने करके दिखाया है, अच्छी ही चीज़ है ये। और यहाँ पर प्रोविजनिंग कवरेज रेशियो देख रहे हैं, वुड बी पैंसठ परसेंट। अब यहाँ पर क्या था, छप्पन परसेंट, अब यहाँ पर वुड बी पैंसठ परसेंट, ये अच्छी चीज़ है, ठीक है। तो आई होप आपको बातें समझ में आ गई होंगी। हम थोड़ा सा और कुछ पॉइंट डिस्कस कर लेते हैं।
यहाँ पर आकर के एसेट क्वालिटी में जब आप आओगे तो आपको एग्जैक्टली सारी चीज़ें यहाँ पर दिख जाएंगी। ये प्री कोविड पीरियड में है, मार्च 2020 का डेटा है, फिर यहाँ पर सारी चीज़ें हैं, ये आप अच्छे से रीड कर लीजिएगा। लेकिन अभी हमको जो सबसे ज़रूरी चीज़ पे फोकस करना है कि ये वाला रिजल्ट कैसा है। The G N P A of the bank is reduced by three basis points. अब थ्री बेसिस पॉइंट्स का मतलब क्या है कि जो पॉइंट के बाद चीज़ें लगती हैं, जैसे पॉइंट के बाद दस है तो पॉइंट के बाद जीरो सेवन हो जाए, ये थ्री बेसिस पॉइंट कम हुआ है, ठीक है। तो वही चीज़ आपको यहाँ पर दिखाई देगी, देखिए एग्जैक्टली दिया भी हुआ है, इनका चार दशमलव एक पाँच परसेंट हुआ एज कंपेयर टू चार दशमलव एक आठ, यानी कि यहाँ पर इंप्रूवमेंट ही है। अब इसको हम ऑन पेपर भले देख रहे हैं इंप्रूवमेंट, लेकिन जनरल सेंस में हम क्या कहेंगे, ठीक है, ओके है। नेट एनपीए भी आप देखेंगे रिड्यूस्ड हुआ है, रिड्यूस हुआ है 18 बेसिस पॉइंट्स पे, 1.86 आया है किसके कंपैरिजन में, 2.04 के कंपैरिजन में, जो कि 31 दिसंबर 2020 का डेटा आपके सामने रखा जा रहा है, ठीक है। कंपैरिजन सही है ना। तो इतनी चीज़ें हमने देखी, आपको क्या नज़र आई इस, इन सब चीज़ों में कि भाई साहब बैंक जो है वो लाजवाब परफॉर्मेंस दे रहा है, लाजवाब उनका मैनेजमेंट है और लाजवाब तरीके से सिचुएशन भी अंडर कंट्रोल है। कोई चीज़ ऐसी नहीं है कि हाथ से फिसली है, मतलब कि ये जो स्टॉक है ये पोर्टफोलियो में, ये जो है पोर्टफोलियो में रहने लायक स्टॉक है। अब मैं कुछ डेटा पॉइंट्स आपके साथ डिस्कस करना चाहता हूँ, इसी पे दूसरे चैनल पे एक वीडियो आएगी। जैसे कि अगर आपको याद हो तो लगभग लगभग हम 26 तारीख का रेट देख लेते हैं। हाँ, यहाँ पर मैंने आपको IDFC FIRST BANK पहली बार जब से आपके साथ जुड़ा हूँ, यहाँ कहीं मैंने आपको खरीदने के लिए बोला था, और क्यों बोला था आप जाकर वॉल्यूम वाली वीडियो देखिएगा, आपको सारी चीज़ें पता चल जाएंगी कि ये जो रेड कैंडल बनी, ये जो रेड कैंडल बनी, इनके कारण बोला था, ठीक है। और IDFC FIRST BANK पे मेरी नज़र बहुत दिनों से थी और हम ऐसा मोमेंटम अगर पकड़ पाते हैं, मैं कहता हूं आप अगर एक स्टॉक में ऐसा मोमेंटम पकड़ लिए और आपसे तीन गलतियां भी हो गई तो भी आप लॉस में हो ही नहीं सकते, दो चार छः परसेंट के प्रॉफिट में होगे। इसीलिए जो बक रहे हैं उनको बकने दीजिए, आप सीखने पे फोकस कीजिए, ठीक। मैं कहता हूँ आज नहीं तो कल, कुछ सालों में एक दो तीन साल लग जाएंगे, लेकिन अगर आपने भाई साहब सीख लिया ना तो इतना थैंक यू आप खुद को बोलोगे, मुझे छोड़ दीजिए, मुझे थैंक यू नहीं चाहिए। बस आप लोगों से रिक्वेस्ट ये है ना, फाइनेंशियल लिटरेसी को बढ़ावा दीजिए, क्योंकि लोगों को ये लगता है कि नहीं भाई मैं नहीं कर सकता, मैं अपने दम पे नहीं कर सकता। मैं आपको छोटा-छोटा सपोर्ट देता हूँ, अलग तरीके से भी देने की कोशिश करता हूँ, फ्री ऑफ कॉस्ट आपके लिए सारी चीज़ें मैं अवेलेबल कराने की कोशिश करता हूँ। जैसा कि कल ही मैंने कहा कि जो चीज़ें केवल मुझ पे डिपेंडेंट होंगी, जिसमें अन्य लोगों को मुझे शामिल नहीं करना पड़ेगा, वो चीज़ मैं कभी भी चार्जेबल नहीं बनाऊंगा। फिर से कह रहा हूँ, वो चीज़ें कभी भी चार्जेबल हो ही नहीं पाएंगी। मैं पता है ना कि मुझे किसको जवाब देना है, ठीक, आप लोग जानते होंगे अगर जुड़े होंगे तो वो चीज़ें मैं कभी नहीं कर सकता। लेकिन जहाँ पर मुझे दूसरों की हेल्प की ज़रूरत होगी तो मैं किसी से फ्री में काम नहीं करवा सकता। ये मेरा सबसे बड़ा नेगेटिव पॉइंट है। और मुझे नहीं लगता कि ये नेगेटिव पॉइंट है, लेकिन कुछ लोग बोलते हैं कि ठीक है आपके लिए लोग काम कर दें, आप उनके बदले में कुछ कर दो, तो ये लेन देन थोड़ा सा अलग लगता है। खैर, अभी मैं जो डिस्कस कर रहा हूँ वो आपको बताऊंगा कि ऐसे केसेस में हमको क्या करना चाहिए कि अगर हम सही जगह मोमेंटम पकड़ लेते हैं और हमको कुछ परसेंटेज रिटर्न मिल जाता है, ऐसे केसेस में क्या करना चाहिए, क्योंकि कई सारे स्टॉक्स हैं, क्योंकि जहां पर हमने स्टॉक्स को पकड़ा कई सारे स्टॉक्स ने बहुत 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 बेहतरीन मोमेंटम दिखाया। और ये IDFC FIRST BANK की बात नहीं है कि हमने 45-50 की रेंज में पकड़ा और ये 70 रुपये तक का हाई मारा है, जो कि एक बहुत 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 बड़ा लेवल होता है। ठीक है, लगभग 35-40% का मोमेंटम हो जाता है ये। अब 35-40% में से हमको कितना चाहिए, कहाँ पर एग्जिट करना चाहिए, दूसरे चैनल पे। इसके अलावा दो चार और स्टॉक्स डिस्कस करूँगा जो मेरे पोर्टफोलियो में है, आप उनको भी पोर्टफोलियो में डाल सकते हो। एक और बैंक भी है, और आपको पता है एक ऑटोमोबाइल की कंपनी है, गेमिंग की कंपनी है, ये सब आएंगी, मैं डालूंगा दूसरे चैनल पे कुछ देर बाद। ये रिजल्ट वाली वीडियो देखकर आप बताइएगा आपको वीडियो कैसी लगी। अगर किसी चीज़ से एग्री नहीं करते हो तो कंस्ट्रक्टिव कंस्ट्रक्टिव क्रिटिसिज्म हमेशा अलाउड है, आप कीजिए, आप बताइए। आप अगर कुछ हमें सिखा सकते हो बिल्कुल नीचे बताइए, कुछ इंप्रूवमेंट चाहते हो वो भी बताइए, लेकिन गाली गलौच मत कीजिए, परिवार के संस्कार मत बिगाड़िए, बहुत मेहनत की है माँ बाप आप पे। ठीक है, मिलेंगे फिर से, नमस्कार। और हाँ, कल जो वीडियो डाली थी ना, अगर किसी को उससे ठेस पहुंची हो तो उसके लिए भी माफ़ कर दीजिएगा। नमस्कार।